दोस्तों, अगर आपको अमीर बनना है और गारंटीड फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करना है और उसके लिए सबसे सिंपल और आसान तरीका चुनना है तो आपको ये तीन कॉन्सेप्ट्स अच्छे से पता होना चाहिए। एक है Power of Compounding, दूसरा है Magic of Index Fund और तीसरा है मैजिक ऑफ एसआईपी। ये तीनों चीज़ साथ में मिलकर एक मैजिक की तरह काम करती है। लेकिन जब तक आप इन तीनों कॉन्सेप्ट्स को गहराई से समझ ना लो, तब तक आपको इसे फॉलो करने में मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि बहुत लोगों को पता होता है कि करना क्या है, लेकिन फिर भी लोग इसका फ़ायदा उठा नहीं पाते क्योंकि वो उस प्रोसेस में बिलीव नहीं करते। तो कंपाउंडिंग के ऊपर मैंने एक ऑलरेडी इंट्रोडक्शन वीडियो बनाया है। ये वाला वीडियो इंडेक्स फंड के ऊपर है, जिसमें आप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ सीखने वाले हो और फ्यूचर में एसआईपी के मैजिक के ऊपर भी एक वीडियो आ जाएगा। तो दोस्तों, जब भी हम सुनते हैं कि stock market आज एक परसेंट ऊपर गया या stock market आज नीचे गया, तो हम एक्चुअली में stock market की नहीं बल्कि उसके index की बात कर रहे होते हैं, जिसको इंडिया में हम sensex और nifty के नाम से जानते हैं, जो सिर्फ तीस या पचास कंपनीज का एक ग्रुप होता है। लेकिन फिर भी ये index हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना एक नॉर्मल आदमी सोच भी नहीं सकता। तो चलिए इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो उसके लिए हम एक वेबसाइट पे आते हैं जिसका नाम है टिकर टेप। ये एक ऐसी वेबसाइट है जहाँ से आप अच्छे stocks और mutual funds को पिक कर सकते हो और उसे एनालाइज भी कर सकते हो, और आप इसके प्रो वर्जन के लिए सब्सक्राइब भी कर सकते हो, जिससे आपको बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रेडीमेड मिल जाती है। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, आप वहाँ जाके इसे चेक कर सकते हो। अब दोस्तों, क्योंकि इंडियन stock market में पाँच हज़ार से भी ज़्यादा कंपनीज है, तो सब कंपनीज उतनी बड़ी और स्टेबल नहीं है कि जिसमें लोग इन्वेस्ट कर सके। बहुत ही गिने चुने ऐसे शेयर्स है जिसमें मेजॉरिटी लोग इन्वेस्ट करते हैं। तो इसीलिए इंडिया की जो सबसे बड़ी फिफ्टी कंपनीज है उनका एक ग्रुप बनाया गया है जिसको हम nifty के नाम से जानते हैं। तो अगर आप इस इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हो तो बेसिकली आप सिर्फ इन पचास बड़ी कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हो। लेकिन ये पचास कंपनीज इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और वैल्यूबल है कि ये बाकी पूरी पाँच हज़ार कंपनीज के मुकाबले ज़्यादा प्राइस पे बिकती है। जैसा कि आप देख सकते हो, इनका पूरे इंडियन stock market में मार्केट कैप शेयर 52% का है। मतलब इंडियन stock market की बाकी सारी 5000 कंपनीज एक तरफ और सिर्फ ये 50 कंपनीज एक तरफ, और ज़्यादातर mutual funds के पोर्टफोलियो में भी यही कंपनीज होती है। अब क्योंकि ये कंपनीज ने ऑलमोस्ट आधा मार्केट वैल्यू कवर करके रखा है, तो शॉर्ट टर्म में हमको ये index stock market की इन्फॉर्मेशन देता है कि मार्केट ने आज कैसा परफॉर्म किया। जैसे अगर nifty एक परसेंट ऊपर जाता है तो चांसेस है कि मार्केट की मैक्सिमम कंपनीज भी ऊपर ही गई होगी। लेकिन लॉन्ग टर्म में इस index से हमको कंट्री की इकोनॉमी के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है, क्योंकि जब ये nifty 1995 में स्टार्ट हुआ था तब इसमें मैक्सिमम कंपनीज कोई और ही थी। इसकी ऑलमोस्ट 50 में से 40 कंपनीज चेंज हो चुकी है और ये चेंज ऑटोमेटिकली किया जाता है हर छः महीने में, जैसा कि आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। तो इसीलिए यहाँ पे आपका परमानेंट कैपिटल लॉस होने का चांस ऑलमोस्ट ज़ीरो परसेंट का है, क्योंकि रियल एस्टेट की तरह आप एक प्रॉपर्टी नहीं खरीद रहे हो, आप एक छोटे से अमाउंट से जैसे पाँच सौ रुपये से एक साथ पचास कंपनीज खरीद रहे हो, मतलब स्टार्टिंग से ही आप डाइवर्सिफाइड हो। तो अगर आपने इस index में 2003 में थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट किया होता तो आज आपका इन्वेस्टमेंट ग्रो होके 14.5 थाउज़ेंड का हो गया होता, जिसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ये 15.4 परसेंट का कंपाउंडेड ग्रोथ रेट होता है, जो एक अच्छा रेट है, क्योंकि इसके हिसाब से 10 लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट 1.4 करोड़ का हो जाता है। तो जिन लोगों ने 20 साल पहले अगर कोई रियल एस्टेट की प्रॉपर्टी ली थी तो उनको भी ऑलमोस्ट यही रेट मिला था। जैसा कि मेरे एक फ्रेंड ने मुंबई में एक टेन लाख की प्रॉपर्टी ली थी तो उसकी वैल्यू आज ऑलमोस्ट एक से डेढ़ करोड़ की है। बस प्रॉब्लम ये है कि वो उस प्रॉपर्टी को उस प्राइस पे बेच नहीं पा रहा है, क्योंकि इतना बड़ा अमाउंट ये टाइम पे कोई पे कर रहा नहीं है। और आने वाले 10 या 20 सालों में उसकी प्रॉपर्टी वो सेम रेट से ग्रो होगी या नहीं, वो हमको पता नहीं, क्योंकि उन प्रॉपर्टीज़ का सिर्फ प्राइस बढ़ा है, उनकी इंट्रिंसिक ग्रोथ नहीं हुई है। इस चीज़ को मैंने ये वाले वीडियो में एकदम डिटेल में एक्सप्लेन किया है। अगर आपने इसे नहीं देखा है तो मैंने इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। लेकिन ये index नेचुरली इसी रेट से ग्रो होता है, तो आने वाले टाइम में आप यहाँ पे ज़्यादा श्योर हो कि इतना रिटर्न तो आपको मिलता रहेगा। और अगर इन 50 में से 10 कंपनीज अचानक से बंद भी हो जाती है तो दूसरी कंपनीज उसको फ़ौरन रिप्लेस कर देगी, क्योंकि हमारे पास ये दूसरा index है जिसको हम nifty नेक्स्ट 50 के नाम से जानते हैं, जो सबसे बड़ी 50 कंपनीज के बाद की नेक्स्ट 50 कंपनीज है। तो अगर आप इस index का रिटर्न चेक करोगे तो इसने nifty 50 से भी ज़्यादा रिटर्न प्रोवाइड किया है। 1.4 थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट आज 34,000 का होता, जो 19% का रिटर्न होता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सब रिटर्न्स बिना डिविडेंड्स के, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो 1.38% का डिविडेंड्स अलग है। तो अगर आप इस index का कोई भी fund चेक करोगे तो उसका लॉन्ग टर्म रिटर्न्स इसके आसपास का ही होगा। जैसे यहाँ पे हम ये निप्पॉन का ETF चेक करते हैं। अब दोस्तों ये एक रिकमेंडेशन नहीं है, मैं सिर्फ एक एग्जांपल ले रहा हूँ आप लोगों को गाइड करने के लिए। और ये ETF बिल्कुल mutual fund की तरह काम करता है, बस इसमें फ़र्क सिर्फ इतना है कि आप इसमें रियल टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो अपने Demat Account के थ्रू। जैसे आप कोई कंपनी का स्टॉक खरीदने के लिए मोबाइल ऐप पे ऑर्डर प्लेस करते हो तो आपका ऑर्डर फ़ौरन कंप्लीट हो जाता है और आपको यूनिट्स भी ऑन द स्पॉट मिल जाती है। तो ये ETF बिल्कुल उसी तरह काम करता है, लेकिन mutual fund में आपका ऑर्डर 2-3 दिन के बाद कंप्लीट होता है। तो इस डिले की वजह से होता ये कि अगर मार्केट नेक्स्ट डे ऊपर चला गया तो आपको कम यूनिट्स मिलती है। इनके डिटेल्स में आने वाली वीडियोस में डिस्कस कर लूँगा। तो अगर आपको ऐसे ETFs में या stocks में इन्वेस्ट करना है तो Demat Account ओपन करने का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहां से आप ऑनलाइन घर बैठे-बैठे अपना इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि mutual funds का एक्सपेंस रेशियो हमेशा ETF और index fund से ज़्यादा ही होता है, जिसका मतलब ये है कि आपका mutual fund में ETF और index fund के मुकाबले प्रॉफिट हमेशा कम ही होगा और लॉन्ग टर्म में वो एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देगा, क्योंकि 1 या 2% से भी लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। इस चीज़ को मैंने कंपाउंडिंग वाले वीडियो में एक्सप्लेन किया है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो इस fund का एनएवी पिछले 18 सालों में सिक्सटीन रुपीज़ से ग्रो होके 355 का हो गया है, जिसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो ये ऑलमोस्ट 18.5% का कंपाउंडेड ग्रोथ रेट होता है।
और एक्चुअली में इसका रिटर्न्स उससे भी ज़्यादा होना चाहिए था, क्योंकि ये कंपनीज ने इतने साल 1.4 परसेंट का डिविडेंड्स भी पे किया था। लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से ये रिटर्न्स बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि mutual funds में लॉन्ग टर्म में और ज़्यादा कैलकुलेशन के एरर्स होते हैं, जिसको लोग कभी आइडेंटिफाई कर ही नहीं पाते। Index fund versus mutual fund के ऊपर मैं आने वाले वीडियोस में डिटेल में डिस्कशन करने वाला हूँ, जिससे बहुत लोगों को शौक मिलेगा। क्योंकि लॉन्ग टर्म में, यानी कोई भी 20 साल के पीरियड में 10 में से 9 mutual funds index को बीट ही नहीं कर पाते। और दोस्तों mutual fund में प्रॉब्लम ये होती है कि जब आप उसमें इन्वेस्ट करते हो तो आप देखोगे कि पिछले एक साल के पीरियड में दूसरे वाले ने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म किया या मार्केट क्रैश में आपका वाला ज़्यादा लॉस में है, तो उसके चक्कर में बार बार बाय सेल बाय सेल करते रहोगे। क्योंकि हर महीने और हर साल बेस्ट mutual funds की लिस्ट में आपको हमेशा कोई ना कोई नया fund ही दिखेगा। तो सेल करते टाइम आपको एक एग्जिट फ़ी पे करनी पड़ती है और टैक्स भी भरना पड़ता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप अपनी वेल्थ को पीसफुली कंपाउंड होने नहीं दोगे। दोस्तों, मैक्सिमम लोग यही गलती करते और कंपाउंडिंग का मैजिक अपनी पूरी लाइफ में देख ही नहीं पाते। इसीलिए मेरे हिसाब से बेस्ट mutual fund नाम की कोई चीज़ हो ही नहीं सकती, क्योंकि जो mutual fund ने अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड शो कर दिया तो पूरी दुनिया वहीं इन्वेस्ट करेगी। तो अब उनके पास ज़्यादा पैसा आ गया तो घूम फिर के उनको यही पचास कंपनीज में ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा, जिससे होगा ये कि उसके इन्वेस्टर्स इनडायरेक्टली एक index ही खरीद के बैठे, बस एक्स्ट्रा फीस के साथ। तो इसीलिए ये पंद्रह परसेंट या अठारह परसेंट मेरे हिसाब से बुरा नहीं है, क्योंकि अगर आप आज दस लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हो तो बीस साल के पहले ही आपका इन्वेस्टमेंट अठारह परसेंट के हिसाब से दो करोड़ का हो जाएगा। और अगर हम उसमें महंगाई को भी काउंट करें तो ये टेन लाख की वैल्यू सेवन परसेंट के इन्फ्लेशन के हिसाब से बीस साल बाद ऑलमोस्ट थर्टी फाइव लैक्स की होगी। मतलब इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के बाद भी आपका 1.75 करोड़ का प्रॉफिट होना चाहिए। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पे ये है कि रियल एस्टेट की तरह आपको यहाँ पे एक साथ पैसा भरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों के लिए रियल एस्टेट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम वही होती है। और जब मार्केट क्रैश होता है या कोई बड़ा करेक्शन होता है तो आप वो टाइम पे और ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हो, जिससे लॉन्ग टर्म में आपका रिटर्न ये 18 परसेंट से भी ज़्यादा होना चाहिए। मतलब इंडिया में stock market के ज़रिए इतना रिटर्न कमाने के लिए ना आपको स्टॉक साइंटिस्ट बनना था, ना कोई एमबीए की डिग्री चाहिए थी और ना ही कोई बेस्ट mutual fund चुनना था। बस ये index खरीद लेना था और थोड़ा फाइनेंशियली स्मार्ट होना था। अब दोस्तों, मैं अपने पुराने वीडियोस में कैलकुलेशन के टाइम पे 13 या 15 परसेंट का रिटर्न अज्यूम करता हूँ कि इतना रिटर्न तो आपको मिलना ही चाहिए। तो बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि ये तो इम्पॉसिबल है, इतना रिटर्न लाना तो बहुत मुश्किल है। लेकिन आप देख सकते हो ये सिंपल स्ट्रेटेजी से stock market से कोई भी प्रॉफिट कमा सकता है। और ये index fund, long term investing, buy and hold investing, dividend investing, ये सब चीज़ों के बारे में इतना कोई बात करेगा नहीं, क्योंकि मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में पता होता ही नहीं है, क्योंकि ये सब चीज़ें कोई भी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में सिखाई नहीं जाती है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड करने से पहले आप लोगों के लिए मेरा मैसेज ये है कि अगर आप stock market और investing की शुरुआत कर रहे हो और एकदम बिगिनर हो तो मेरे हिसाब से आपको index से शुरू करना चाहिए। मतलब कोई इंडेक्स फंड में एसआईपी करना चाहिए या फिर ऐसा index ईटीएफ खरीद लेना चाहिए और फिर धीरे धीरे अपनी Stock investing की नॉलेज को इंप्रूव करो, ताकि जब तक आप डायरेक्ट Stock investing सीखोगे तब तक आपका एक्चुअल इन्वेस्टमेंट भी होता रहेगा और आप मार्केट के उतार चढ़ाव से फेमिलियर भी हो जाओगे।
और अगर आप Stock investing सही तरीके से सीख लेते हो तो आप इस index से अच्छे stocks पिक करके एक पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हो, जिससे आपको वो एक्सपेंस रेशियो भी भरना नहीं पड़ेगा और आपका रिटर्न्स इतना होगा कि आप कभी mutual fund की तरफ देखोगे भी नहीं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने मिला तो वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल सके। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूल जाना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आप ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस मिस ना कर दो। इन्वेस्टमेंट्स को एनालाइज करने के लिए टिकर टेप का लिंक और इन्वेस्टमेंट करने के लिए Demat Account ओपन करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि मैं कौन सी टॉपिक पे अपना अगला वीडियो बनाऊं। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.